वालो फांद वालकुम वालकुम पर बात करने वाले हैं एवेंजर एंड गेम के डे एट और दे नाइन के बारे में इन दा कंट्री ऑफ इंडिया वेज़े फ्रेंड जैसे आपको पता है कल रात को मैं आपको जब मैं वर्लबाइड कलेक्शिंट में बता रहा था कि मैंने आ आद हूं मैंने एवेंजर एंड गेम का स्पॉइलर रिव्यू दे दिया है संदे का दिन था मैंने वह लेट यू आल गाई सीधा फिल्म गिरके बारा दशामल पांच शूनिया याने के 12.50 करोज पर आकर गिर गई लेकिन उसने अपना पूरा का पूरा पैसा फॉर्स्ट विक में वसूल कर लिया है मतलब इतना वसूल कर लिया है कि दो गुना तीन गुना चार गुना लोगों ने एक्सपेक्ट ने के था उतना लेकिन गाईस जैसे सैटेड़े आया लोगों ने फिर से अपने बट्वे खोले फिर अपने नस्दी की 3D IMAX 4DX थेटर में जाकर जासी दा ग्रोथ फ्रम 12.50 करोज टो 18 करोज मैसिव जम और आज कम से कम 22 करोड पर कमाई गी फिल्म और गाई सैटेड़े याने कि इसके डे 9 को इंडिया में एवेंजर एंड गेम स्माश्ट 18 करोज टेकिंग इट्स अल्मोस्ट लाइफ टाइम टोटल त दो सो नबबे दशमलव नौशूनिया करोड की कमाई की है इस वाज वर्ल्ड इवेंट विच टूक मैसिव लीप्स इन इंडिया सीडियस्ली एस्टॉनिशिंग फिगर आज यह फिल्म तीन सो करोड में चली जाएगी और बन जाएगी पहली होलिवूड फिल्म जो इंडि फिर है टाइगर जिंदा है दंगल सुल्तान बजरंगी भाईजान और पीके मैंने को ओडर में नहीं बताया है रैंडमली बताया कौन सी कौन सी फिल्म में 300 करोड क्लब में अपने हिंदी में ऑविसली बाहु बली है जो के 500 करोड क्लब में हिंदी वर्जन बोल रहा हूं अगले हफते आने वाली है स्क्रीन लेकर चले जाएगा लेकिन ऊडियोंस का इतना मैसिफ रिस्पॉंस है कि इसको दूसरे हफते का तीसरे हफते में भी किसी को नई देना चाहते है जब देदे प्यार दे आएगी तब इसके क्लेक्शन स्टोड़े कम हो जाएंगे लेकिन तबी बेती इंचार कोड़ कमाते रहेगा तो फिल्म इस ओल उन ट्रैक टू काच दंगल एप इंडियन बॉक्स ओफिस लेट सी क्या दंगल को भराती या नहीं राती तो वक्ती बताएगा क्या चार सोड़ जाएगी या नहीं जाएगी कम ओन मावल फाइन्स दूट वर्प्र हटठा उन्म चियूल टू याइए पलाएप। एल्स ए जृ इज डिल्मावटीता तिल फिल्म इन ख विल्बेहरा थे दिद क्रश मैंब्स भर्या हूआःएगा